अध्याय बारा इस मन्सा से के फसे के बाद उसे लोगों के सामने लाए। तो देखो प्रभू का एक स्वर्ग दूत आ खड़ा हुआ और उस कोठरी में जोती चमकी और उसने पत्रस की पसली पर हाथ मार कर उसे जगाया और कहा और उसके हाथों से जंजी ने खुल कर गिर पड़ी है। तब स्वर्ग दूत ने उससे कहा कमर बाद और अपने जूते पहन ले। उसने वैसा ही किया फिर उसने उससे कहा अपना वस्त पहन कर मेरे पीछे हो ले। वो निकल कर उसके पीछे हो लिया। परन्तु ये ना जानता था कि जो कुछ स्वर्ग दूत कर रहा है वो सचमुच है। परन ये समझा कि मैं दर्शन देख रहा हूँ। तब वे पहले और दूसरे पहरे से निकल कर उस लोहे के वाटक पर पहुँचे। जो नगर की ओर है। वो उनके लिए आप से आप खुल गया। और वे निकल कर एक ही गली होकर गए। इतने में स्वर्ग दूत उसे छोड़कर चला गया। तब पत्रस ने सचेत होकर कहा। अब मेली सच जान लिया है कि प्रभु ने अपना स्वर्ग दूत भेजकर हिरोदेस के हाथ से चुडा लिया। और यहूदियों की सारी आशा तोड़ ली है। ये सोचकर वो उस यूहन्ना की माता मर्यम के घर आया। जो मर्कुस कहलाता है। वहां बहुत लोग इकठे होकर प्रात्ना कर रहे थे। जब उसने फाटक की खिड़की खटकटाई तो रुदे नाम एक दासी सुनने को आई। और पत्रस का शब्द पहचान कर उसने आनंद के मारे फाटक ना खोला। परंतु दौड कर भीतर गई। और बताया कि पत्रस दौआर पर खड़ा है। उन्होंने उससे कहा तू पागल है। परंतु वो दिर्ड़ता से बोली कि ऐसा ही है। तब उन्होंने कहा उसका स्वर्ग दूद होगा। परंतु पत्रस खट-खटाता ही रहा। सो उन्होंने खिडकी खोली और उसे देखकर चकित हो गए। तब उसने उन्हें हाथ से सेन किया के चिप रहे और उनको बताया के प्रभू किस रीती से मुझे बंदी ग्रह से निकाल लाया है फिर कहा के याकूब और भाईयों को ये बात कह देना तब निकल कर दूसरी जगह चला गया भोर को सिपाईयों में बड़ी हलचल होने लगी कि पत्रस का क्या हुआ जब हैरो देश ने उसकी खोज की और ना पाया तो पहरूं की जाच करके आग्या दी के वे मार डाले जाएं और वो यहूदिया को छोड़ कर केसरिया में जा रहा है वो सूर और सैदा के लोगों से बहुत अप्रसन्न था सो वे एकचित होकर उसके पास आए और बलास्तुस को जो राजा का एक करमचारी था मना कर मेल करना चाहा तोकि राजा के देश से उनके देश का पालन पोशन होता था और ठेराय हुए दिन हैरो देश राजबस्त्र पहन कर सिंगाहसन पर बैठकर उनको व्याख्यान देने लगा इस पर लोग पुकार उठे कि ये तो मनुशी का नहीं परमेश्वर का शब्द है उसी क्षण प्रभू के एक स्वर्ग दूत ने तुरंत उसे मारा क्योंकि उसने परमेश्वर की महिमा ना की और वो कीडे पढ़के मर गया परंतु परमेश्वर का वचन बढ़ता और फैलता गया जब बरनबास और शावल अपनी सेवा पूरी कर चुके तो युहन्ना को जो मरकुस कहलाता है साथ लेकर यरुशलेम से लोटे युहन्ना को जुहन्ना को जुहन्ना को जुहन्ना को जो मरकुस कहला है से लोट्स कि तो जुछ से प्रवदThis